भारत से भगौड़ा घोषित और अपने घटिया बयानों के चलते लोगों के निशाने पर रहने वाला Zakir Naik के लिए Pakistan की सरकार ने रेड कारपेट बिछाई है। उसकी आवभगत की, उसके प्रोग्राम Pakistan में हो रहे हैं और उसके विवादित बयान भी सामने आ रहे हैं। लेकिन ऐसे में जहां एक तरफ Pakistan की सरकार Zakir Naik के लिए जी हजूरी में लगी है, तो वहीं दूसरी तरफ अब Pakistan के लोग ही अब Zakir Naik के खिलाफ मोर्चा खोल रहे हैं। तो चलिए आज के स्पेशल स्टोरी में आपको वो पूरी कहानी समझाते हैं जो अब Zakir Naik के लिए गले की फांस बन चुकी है, जिसे वो चाह कर भी ना उगल सकता है और ना ही निगल सकता है। नमस्कार, Capital TV का स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। Zakir Naik Pakistan के कई शहरों में अपने प्रोग्राम कर रहा है, जहां उसे कई विवादित वीडियो वायरल करते हुए देखा जा रहा है। Naik के विवादित बयानों के लिए Pakistan के कई लोग उसे निशाने पर भी ले रहे हैं। अब Pakistan के पत्रकार mubasher Lukman ने Zakir Naik को Pakistan में मेहमान की तरह बुलाने को लेकर Shahbaz Sharif सरकार की आलोचना की है। Lukman ने Naik का भारत का सबसे खराब निर्यात कहा है और Zakir Naik को प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी और नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी कि एनआईए ने वांटेड घोषित कर रखा है। उस पर भड़काऊ भाषण देने, मनी लॉन्ड्रिंग करने और आतंकवाद को बढ़ावा देने का आरोप भी लगा है। 2016 में बांग्लादेश की राजधानी ढाका में बम ब्लास्ट में Naik का नाम सामने आया था। एक हमलावर ने काबुल में कहा था कि वो Zakir Naik के वीडियो से प्रभावित था। इसके बाद Naik परिवार समेत भारत से Malaysia भाग गया था और उसने वहां की नागरिकता भी हासिल कर ली थी। Naik अपने बेटे फारीक Naik के साथ Pakistani सरकार के बुलावे पर Pakistan पहुंचा और 28 अक्टूबर तक Pakistan में ही रहेगा। जब वो Pakistan पहुंचा तो कई मंत्रियों ने उसका मिलकर स्वागत किया। Pakistan के उप मुख्यमंत्री और विदेश मंत्री मोहम्मद इशाक डार ने भी उससे मुलाकात की है।
Pakistan ने Naik को मेहमान की तरह क्यों बुलाया?
अपनी सरकार के इस फैसले पर Pakistani पत्रकार mubasher Lukman बेहद नाराज नजर आ रहे हैं। उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा है कि सच कहूं तो मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है कि Naik को राजकीय मेहमान की तरह क्यों बुलाया गया है। इसे लेकर मुझे गंभीर शिकायत है। मुझे लगता है कि वो भारत के सबसे खराब निर्यात है।
Mubasher Lukman ने कहा है कि वे एक मुसलमान हैं और उन्हें अपने धर्म से प्यार है। लुकमान ने आगे कहा कि मैं मुस्लिम स्कॉलर से बहुत प्रभावित हूं और वो प्यार सद्भावना की बात फैलाते हैं, लेकिन मैं जब भी Zakir Naik को सुनता हूं वो नफरत फैलाते हैं। ऐसा लगता है कि किसी ने उनके साथ बुरा बर्ताव किया है जब वो छोटे थे और अब वही बाहर निकलकर सामने आ रहा है। लेकिन अभी भी यहाँ Pakistan में एक तबका ऐसा है जो पागलों की तरह उन्हें पसंद करता है, लेकिन एक तबका ऐसा भी है जो उनसे नफरत करता है। मुझे नहीं लगता कि Naik को सार्वजनिक रूप से उपदेश देने की अनुमति होनी चाहिए।
Pakistan जाने से पहले Naik ने भारत को लेकर क्या कहा?
Pakistan जाने से पहले Zakir Naik का एक इंटरव्यू सामने आया था जिसमें वो भारत को लेकर बात करता हुआ नजर आया। Pakistan के यूट्यूबर से बातचीत में Zakir Naik ने कहा कि साल 2019 में उसके भारत वापस जाने की सभी संभावनाएं खत्म हो गईं। साल 2019 में ही 5 अगस्त को भारत सरकार ने जम्मू कश्मीर के अनुच्छेद 370 को हटाकर विशेष राज्य का दर्जा खत्म कर दिया। भारत को लेकर Zakir Naik ने कहा था कि भारत वापस जाना तो एकदम आसान नहीं है, वहां बाहर निकलना मुश्किल है। वो मेरे लिए रेड कारपेट नहीं बिछाएंगे, वो कहेंगे कि अंदर आओ, जेल में बैठो, जाहिर है मुझे गिरफ्तार कर लेंगे। उनके लिस्ट में तो नंबर वन आतंकवादी Zakir Naik ही है। एक तरफ Zakir Naik को लेकर Pakistan के लोग ही नाराजगी जाहिर कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ Zakir Naik ने एक और बम फोड़ दिया है, जिस पर केंद्र सरकार ने कड़ी आपत्ति जताई है।
Zakir Naik की याचिका पर आपत्ति।
भारत से भगोड़ा घोषित और विवादित धर्म उपदेशक Zakir Naik की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई अगले बुधवार तक टाल दी है। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में महाराष्ट्र सरकार से हलफनामा दाखिल करने को भी कहा है। अदालत में केंद्र सरकार की तरफ से पेश हुए सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा है कि इस आदमी यानी कि Zakir Naik को भगोड़ा घोषित किया जा चुका है। इस याचिका पर जाकिर के साइन नहीं है। एक घोषित भगोड़ा कैसे याचिका दाखिल कर सकता है? ये याचिका स्वीकार ही नहीं की जानी चाहिए। मुझे बताया गया है कि वे याचिका वापस ले रहे हैं। कोई भगोड़ा व्यक्ति एफआईआर को चुनौती देने वाली याचिका कैसे दायर कर सकता है? वहीं अदालत में पेश हुए Zakir Naik के वकील ने कहा है कि महाराष्ट्र में चार और कर्नाटक में दो एफआईआर है। हमें ये कहने के निर्देश हैं कि यदि ये अदालत एफआईआर को रद्द करने के लिए संबंधित हाई कोर्ट जाने की इजाजत दे दे तो हम हाई कोर्ट जा सकते हैं।
ब्रीफिंग के वकील को नहीं मिले सही निर्देश।
सॉलिसिटर जनरल ने कहा है कि ये याचिकाएं एफआईआर को क्लब करने के लिए हैं। यदि वे रद्दीकरण के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो ये अलग बात है।
एसजी का कहना है कि ब्रीफिंग वकील के वरिष्ठ वकील को सही निर्देश नहीं दिए गए हैं। इस याचिका पर शुरुआती आपत्तियां हैं। रजिस्ट्री ने इस बात पर आपत्ति जताई है कि याचिका याचिकाकर्ता के हस्ताक्षर के बिना ही दाखिल की गई है। कोई भगौड़ा व्यक्ति अपने हस्ताक्षर के बिना याचिका कैसे दायर कर सकता है? ये मामला स्पष्ट हो जाए। जस्टिस ओका ने कहा है कि हम देखेंगे, उन्हें अपने निर्देश साफ करने दीजिए, आप जवाबी हलफनामा दायर करें। आपको बता दें कि Zakir Naik के खिलाफ मामला 2013 का है। आरोप है कि उस समय Zakir Naik ने हिंदू धर्म के देवी देवताओं के खिलाफ आपत्तिजनक बयान दिया था। जाकिर के बयान पर देश के पांच राज्यों में मुकदमे दर्ज हुए थे। उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने Zakir Naik को अंतरिम राहत देते हुए उसके खिलाफ कार्रवाई पर रोक लगा दी थी। इसके बाद साल 2016 में Naik देश छोड़कर फरार हो गया था।
क्या है संविधान का अनुच्छेद 32?
इस्लामिक उपदेशक Zakir Naik अपने बयानों की वजह से अक्सर सुर्खियों में बना रहता है, लेकिन ताजा मामला Zakir Naik की सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई याचिका का है। उनकी याचिका पर महाराष्ट्र सरकार ने गंभीर सवाल उठाए हैं। Zakir Naik ने साल 2012 में गणपति उत्सव के दौरान कई कथित आपत्तिजनक बयान दिए थे, जिसे लेकर कई राज्यों में उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी। उन्होंने उसकी एफआईआर को एक साथ जोड़ने के अनुरोध भी किया था। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने न केवल सुप्रीम कोर्ट से Zakir Naik की याचिका को खारिज करने की मांग की, बल्कि इसके औचित्य पर भी सवाल उठाया है। Zakir Naik ने यह याचिका संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत यानी कि मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए दायर की थी। तुषार मेहता ने justice Abhay S Oka, justice Ahsanuddin Amanullah और जस्टिस ऑगस्टीन जॉर्ज मसीह के पीठ के सामने सवाल उठाया कि एक व्यक्ति जो भगौड़ा घोषित किया गया है वे संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत याचिका कैसे दायर कर सकता है। मेहता ने कहा है कि Zakir Naik भगौड़ा है और सुप्रीम कोर्ट को इस मामले में दखल देने का अधिकार नहीं है।
क्या है संविधान का अनुच्छेद 32?
संविधान का अनुच्छेद 32 यानी कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार, दरअसल ये एक मौलिक अधिकार है जो भारत के प्रत्येक नागरिक को संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त अन्य मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करने का अधिकार देता है। इसे इस तरह भी कहा जा सकता है कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार स्वयं में कोई अधिकार न होकर अन्य मौलिक अधिकारों की रक्षा करने का उपाय है। इसके अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मौलिक अधिकारों के हनन की स्थिति में अदालत की शरण ले सकता है। इसीलिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुच्छेद 32 को संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद बताते हुए कहा था कि इसके बिना संविधान अर्थहीन है। यह संविधान की आत्मा और हृदय है।
अदालत करेगी मौलिक अधिकारों की रक्षा।
न्याय के पास किसी भी मौलिक अधिकार की रक्षा के लिए निर्देश, आदेश या रिट जारी करने का अधिकार है। इसकी रक्षा के लिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा बंदी प्रत्यक्षीकरण यानी कि हेबियस कॉर्पस रिट, परमादेश रिट यानी कि मैंडमस, प्रतिरो प्रतिषेध रिट यानी कि प्रोविजन, उत्प्रेषण रिट और अधिकार प्रेक्ष रिट जारी की जा सकती है। संवैधानिक प्रावधानों के मुताबिक राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकालीन के दौरान मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए किसी भी अदालत के सामने याचिका दायर करने के अधिकार को निलंबित कर सकता है। इसके अलावा अन्य किसी भी स्थिति में इस अधिकार को निलंबित नहीं किया जा सकता।
अदालत का विशेषाधिकार नहीं।
मौलिक अधिकारों की रक्षा के मामले में सुप्रीम कोर्ट का मूल क्षेत्राधिकार तो है, किंतु ये अदालत का विशेषाधिकार नहीं है। ये सुप्रीम कोर्ट का मूल क्षेत्राधिकार इस अर्थ में है कि इसके तहत एक पीड़ित नागरिक सीधे सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। हालांकि ये सुप्रीम कोर्ट का विशेषाधिकार नहीं है, क्योंकि संविधान के अनुच्छेद 226 के तहत हाई कोर्ट को भी मौलिक अधिकारों को बचाने के लिए रिट जारी करने का अधिकार दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने कई फैसलों में कहा है कि जहां अनुच्छेद 226 के तहत हाई कोर्ट के जरिए राहत प्रदान की जा सकती है, वहां पीड़ित पक्ष को सबसे पहले हाई कोर्ट के पास ही जाना चाहिए। साल उन्नीस सौ सत्तानवे में चंद्र कुमार बनाम भारत संघ वाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि रिट जारी करने को लेकर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों के अधिकार क्षेत्र संविधान के मूल ढांचे का एक हिस्सा है।
क्या है संविधान का अनुच्छेद 226?
अनुच्छेद 226 हाई कोर्ट को नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा और किसी अन्य उद्देश्य के लिए भी सभी प्रकार के रिट जारी करने का अधिकार प्रदान करता है। यहाँ किसी अन्य उद्देश्य का अर्थ किसी सामान्य कानूनी अधिकार का बचाव करने को लेकर है। इस प्रकार रिट को लेकर हाई कोर्ट का अधिकार क्षेत्र सुप्रीम कोर्ट की तुलना में काफी व्यापक है। जहां एक ओर सुप्रीम कोर्ट केवल मौलिक अधिकारों के हनन की स्थिति में ही रिट जारी कर सकता है, वहीं हाई कोर्ट को किसी अन्य उद्देश्य के लिए भी रिट जारी करने का अधिकार है।
हाल ही में बयानों पर मचा बवाल।
Zakir Naik एक इस्लामिक उपदेशक है, लेकिन वे अपने बयानों की वजह से विवादों में घिरे रहते हैं। हाल ही में Pakistan में अपने बयानों के कारण उन्हें आलोचना का सामना करना पड़ा था। खासकर उनके द्वारा महिलाओं पर दिए गए बयानों से गुस्सा भड़का है। ये विवाद तब हुआ जब Zakir Naik ने एक कार्यक्रम में एक छात्रा से सवाल पर जवाब देते हुए कुंवारी लड़कियों को बाजारू कहकर उनकी तुलना पब्लिक प्रॉपर्टी से कर दी। यही नहीं, Zakir Naik ने महिला टीवी न्यूज एंकर को पुरुषों को उत्तेजित करने वाला बयान बताया है। उन्होंने तो ये तक कह दिया कि अगर महिला एंकर को देखकर पुरुष को कुछ नहीं होता है तो वो मेडिकली फिट नहीं है। यानी कुल मिलाकर Zakir Naik विवादों की वजह से सुर्खियों में हमेशा बने रहते हैं और अब तो Pakistan के लोग ही उनकी सरकार के फैसले को गलत बता रहे हैं। वैसे आपका क्या मानना है इस खबर को लेकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताते जाइएगा। फिलहाल मेरे साथ इतना ही।
बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।